मिरा रंग दे मिरा रंग दे बसंती चोला माई रंग दे बंदे मातरम जय जय गरवी गुजरात कच युवा संग के मेरे वो बहादर नौजवान जिनके कारे करम को देखके मैं खुद भावक हो गया मैं अपनी आँखों में आशू रोक नहीं पाया हमारे 17 जवान शहीद करके जाते हैं अतंकवादी और दस दिन के अंदर पाकिस्तान में गुश करके 45 अतंकवादियों को ठोक के मार के जिन्दा शहीद की तरह वापस आते हैं मैं उस नरिंदर मौदी की पॉलिसी के साथ हूँ जैसे कच युवा संग एक मिशन लेके चला है बड़े लोगों ने मिशन चलाए हुए हैं पर करता कोई नहीं बहुत कम लोग हैं जो करते हमारी जिन्दगी का काफी सफर इसी में गुजर गया इस तरीके के मिशन को जिस तरीके से चलाया जा रहा है अगर ऐसे मिशन को ले कि आज कश्मीर के अंदर हमारे जवान के उपर पत्थर नहीं चलता जो आपकी और सिमाओं की रक्षा करते हैं आज पाकिस्तान जंदाबाद का नारा नहीं लगता है आज पाकिस्तान के जंडे नहीं लहराए जाते हैं चैलेंज आया एक पुलिस ऑफिसर आये जैसे यहां इंस्पेक्टर साथ एरिये के ऐसे आये इस बार यहां तरंगा जंडा ना ले रहाए ये क्यों अतंकवादियों ने चैलेंज किया है यहां हम बम चलाएंगे मैंने कहा वो जल्यावाला बाक में अपने ग्रैंट फादर के सामने उस खून की लाल मिट्टी पे छपत ली थी कभी जिन्दगी में भात्र भूमी की अजादी की रक्षा करने का वक्त आया तो हम अपना जीवन देंगे आज वो वक्त है इस तरंगे हिंदू मुस्लिम सिक्षाईयों के खून से बने तरंगे जंडे को जैसे पहले लहराते थे अब भी लहराएंगे उनको कहो चलाएं ब लगा रहे थे लगा के अंदर आए बहुत बड़ा बंब चला दिया पांच वजे बंब इसलिए चला दिया कि हम मात्र भूमी की रक्षा ना कर सके हम खून से मिली हुई इस अधादी की तरंगे जंडे की रक्षा ना कर सके हमने बारा वजे जब जंडा लहराने लगे अतं जंदबाद नहीं लगाने दिया और तरंगे जंडे को लहराया हुआ लहराने के बाद फिर उन्हें ने कहा कि अब तरंगे जंडे को उतार कि हम करते हुए उस तरंगे जंडे को लेगे बंबों को लिया का जवाब हमने तरंगे जंडे को लहरा के दिया वंदे मातरम